चैनल को चैनल को आप मिदू इस वीडियो में जो आपके एक्सेस तो शॉञ्ण को सॉल्ट करने से पहले मैं और इस तर्मस को भी आप धाना कि अपसे रिलिटिव है और देखो टर्म्स क्या है रिवर्स औस्मोसिस तोड़ा सज्ञान से चाहिए रिवर्स औस्मोसिस क्या होता है देखो असरा झेर को और स्म्नोसिस प्रैसर और एक्स्वेंग करति से लिए इस डायगराम में हमने एक ने एक रिवर्स पर्व डेयों कर लोति है इस रिसलोई और डायगराम को लिए ह JUST में सेमीरtillी वल्व मेंब्रेन को ठीक ना सेमी पड़ने अर। और देखी ज़िए यहां पर आपने पृस्टन राये था भी डाइक फिगर को ध्यान से चैक्ट और यहां भर भी हमें जालना करें था फिस्टन राया था ठीक है एक है इसको पिस्टन के वह तो इसको फिस्टन दीत बोना यहां पर हमने इनफम्ट को फिल दिया था Osmont pressure तक जो डाईग्राम था उसकी बात परढ़े हूं ना है यहां पर आपने solvent को फिल दिया था अला हमने आपने पिल दिया था solution को अला है ठीक है ना जब यहां पर तो इस प्रोसेस के अंदर क्या हो रहा था इस सॉल्वेंट की जो मोरी प्रोसेस होती है उस आस्मोटिक प्रैसर में जो सॉल्वेंट पार्टिकल्स होते हैं वो लोर कंसेंट्रेशन तो हायर कंसेंट्रेशन की तरफ मूवमेंट करते हैं इस मूवमेंट के कारण इस किस्टन पर एक प्रैसर एकसर्ट होता है और ये किस्टन उपर की तरफ उठता है अब आप इस आस्मोटिक प्रैसर इस आस्मोटिक प्रैसर को रोकने के लिए यहां तो यहाँ पर आपके बारा जो प्रेसर एक्सर्ट किया गया था वही क्या पहलाना था ओस्मोटिक प्रेसर अब बच्चों यहाँ पर चेक कर रहे हैं रिवर्स ऑस्मोसिस क्या होता है तो देखो अगर इधर हम कोई भी डाइडूर्ट सॉलूशन बढ़ते हैं और इधर हम ले लेते हैं कोई भी कंसेंट्रियर्ट सॉलूशन ठीक है और ये विद्वर्ट गया है सेमी पर्मियेवल मेंब्रेंड अब सिस्टम से क्या हो चीए जो डाइडूर्ट सॉलूशन में जो सॉल्वेंट पर्टिकल है वो मूब करने चाहिए कंसंट्रियर्ट सॉलूशन की तरफ यही वाना चीए ना और इस पर एक प्रेसर एकसर्ट होना चाहिए और यह पिस्टम उपर की तरफ उतना चाहिए बट यहां पर ऐसा नहीं हो रहा है यहां पर देखो हम कौन सी कॉसेश करने वाले हैं रिवर्स रिवर्स का अतला उल्टा ओस्मोसिस आपको क्या करना है उल्टा करना है तो हाया कंसंट्रेशन से कि पिस्टम जो इस जो सॉलूसन साद के मानाना इसको सूलमेत मानूं अभीविट और उसको मानने हम सॉलूसम तो दो सॉलुसर्ण साद के जो करें और उस प्रेसर इतना करें कि सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स मूब कर जाएं इस तरफ डायलूट सॉलूशन की तरफ किस तरफ मूब कर जाते हैं तो अगर यह पार्टिकल यहाँ से जो लृजशन के अंदर से जो प्यूर सॉल्वेंट पार्टिकल यहाँ से मूब करके कहां पहुँँच जाएं डायलूट ॉलूशन के अंदर पहुँच जा solvent particle है concentrate solution के यानि कि solution के अंदर जो solvent particle है वो pure solvent की तरफ move कर रहे हैं कर रहे हैं एक ना कर रहे हैं ठीक है ना move कर रहे हैं तो इसलिए इस osmosis जो process है इसको हम क्या बोलेंगे reverse osmosis क्या बोलेंगे इसको हम reverse osmosis क्योंकि इसको हम जवर्दस्ती इधर बेज रहे हैं pressure exert करके उल्टा बेज रहे हैं इसलिए इसको हम reverse osmosis बोलते हैं अब इसको आप कहाँ पर यूज़ करते हो बताओ इसको हम यूज़ करते हैं hard water को soft water में convert करने के लिए यानि कि जो खारा पानी होता है उसा मीठ पानी में convert करने के लिए इस प्रोसेस का प्योग करते हैं और इसको आप जानते हो बिटा किसके नाम से आर ओ आपके घरों में लगा हुआ है ना आरो आरो वाटर आरो का पानी पीते हो कि नहीं पीते हो इसको सौड फॉर्म में बोलते हैं आरो और आरो की फॉल फॉर्म क्या होती है reverse osmosis और इसी प्रोसेस के थ्रो जो आपका आरो लगा हुआ है वो पानी को सुद्ध करता है अब देखो इस जो concentrate solution है इस पानी के अंदर पूरे के पूरे जो unnecessary substance हैं यहां पर mixed होते हैं ठीक है ना जिससे fluoride वगएरा आपको वो पीना नहीं है तो फिर क्या करेंगे इसके उपर यह pressure exert करेगा और इसमें तो only solvent कोन है इसमें solvent water molecules ही तो हैं तो इसमें से only solvent particles को only solvent particles को यह इसमें से बाहर निकाल देता है अब solvent particle वार आगे तो इसमें it means water molecules वार आगे और वो water molecules pure water molecules आपको obtain हो जाता है और उसे आप use करते हो पीने की फॉर्म में ठीक है ना तो यह होता है वीटा reverse osmosis तो इसको कैसे define करें इसको define करें if we apply excess pressure देखो लिखें हैं if we apply excess pressure if we apply excess pressure from osmotic pressure on a solution from osmotic pressure from osmotic pressure on a solution on a solution then pure solvent then pure solvent come out from solution come out from solution through spm spm को तो समझी जाओगे semi-permeable membrane अगर अगर आप excess pressure को osmotic pressure से अधिक pressure को solution के उपर लगाते हो तो solution के अंदर से जो pure solvent particles होते हैं वो बाहर निकल जाएंगे किस के दौए किस से spm से बाहर आ जाएंगे समझ मारी बाद ठीक है ना hence flow of solvent hence flow of solvent particle particle to pure solvent to pure solvent एज़े इसको क्या माले हैं pure solvent माले हैं और इसको concentrate solution माले हैं चाहे इसमें यहाँ इसको dilute solution लेलो चाहे इसको concentrate solution लेलो और यहाँ फिर आप ऐसा कर सकते हो कि इसको pure solvent लेलो और यहाँ पर solution लेलो तब भी वही फिर करेंगे solution के अंदर से solvent particle आएंगे तो इस sand को pure जैसे solvent माने तो hence flow of solvent particles to pure solvent through SPM is called reverse अश्मोसिस अब यह जो process है यह किसके इनवर्स है बताओ किसके इनवर्स है अरे the main direction जो इसकी direction होती है वो किसके इनवर्स होती है ओस्मोटिक प्रेसर के इनवर्स नहीं है क्या of अस्मोटिक प्रेसर इज इनवर्स है के नहीं उल्टी अरे direction अस्मोटिक प्रेसर के उल्टी हो गई अब इसका यूज कहां करोगे आप लोग कहां पर यूज करेंगे अभी बता है था आपको दिस प्रोसेस देखो यूज लिख रहा हूं में आपर क्या लिख देता है यूज इस प्रोसेस यूज लो फोर प्योरिफिकेशन अफ सी वाटर एंड हार्ड एंड हार्ड वाटर समुद्र के पानी को और हार्ड वाटर को प्योर करने में इसका उप्योग किया जाता है यह प्रोसेस कहलाते है वीटा रिवर्ट्स ओस्मोट्सिस प्रोसेस ठीक है ना तो आप इसके फिगर को ध्यान से देखेंगे तो आपको इजी वे में समझ में आ जाएगा ठीक है ना यहाँ पर आप ध्यान कहा रखेंगे एकसेस ओस्मोटिक प्रैसर एपलाई कर रहे हैं हमें यह पर तो यह जो सॉल्वेंट पार्टिकल हैं किस तरफ मूब कर रहे हैं सॉलूसन के सॉल्वेंट पार्टिकल किस तरफ मूब कर रहे हैं प्यॉर सॉल्वेंट की तरफ ठीक है ना किस तरफ मूब कर जाते हैं यह प्यॉर सॉल्वेंट की तरफ ठीक है तो यह reverse osmosis की process है इसको आप figure को भी बना आना चाहिए हमें figure से हमको याद रहता है पूरा और definition भी आप यहाँ पर आराम से note कर सकते हैं ठीक है ना अब देखो हम book question चेक करें विटा यहाँ पर ठीक है ना तो देखो question note कर रहा हूँ मैं question को लिख रहा हूँ अपना question है यह 0.1m solution of 0.1m solution of k4 fe cn6 क्या बहुलेंगे इसको potassium ferocyanide was 45 ionized was 46 percent ionized ठीक है ना at 27 degree centigrade temperature at 27 degree temperature calculate the osmotic pressure of solution calculate the osmotic pressure of solution आपको solution का osmotic pressure यहां पर calculate करना है ठीक है ना और आपको यहां पर क्या क्या है और substance क्या है हमारे पास किसका solution है potassium ferocyanide गा और यह 40 percent ionized हो चुका है ionized हो चुका है यानि कि अब इसका dissociation हो चुका है अब dissociation अगर किसी सबस्टेंस का किसी solution में जो पार्टिकल्स होता है डिस्कुस का dissociation association होता है तो उसको explain करने के लिए जो formula दिए गए थे वो किसके द्वारा दिए गए थे वांट आफ की द्वारा वांट आफ के द्वारा दिए थे रहा तो आपको यहां पर osmotic pressure निकलना है किसका solution का तो देखो we are given क्या क्या दे रखा है हमको solution की जो molality है वो कितनी है बताओ molality of solution कितना है वहिया एक यह 0.1 नहीं दे रखा है क्या आपको 0.1 यानि की concentration कितनी दे रखे है आपको concentration c equal to 0.1 m concentration चेक करो हते कना है ठीक है ना अब 0.1 m concentration दे रखे है और आपको पता है कि temperature कितना है temperature t 27 degree centigrade अब आपको पता है chemistry में degree centigrade में तो चलता नहीं है तो आपको क्या करना पड़ेगा 27 को Kelvin में convert करना पड़ेगा तो कितना add कर दो इसमें 273 तो यह कितना हो गया 300 Kelvin कितना आगे बटा 300 Kelvin अब देखो आपके पास formula है किया we know that osmotic pressure का formula phi equal to i into crt यह formula आया था ना अरे आया था ना c equal to क्या होता है n upon b number of moles of our और उसका solution का dilution ठीक है ना तो c upon b होता है n upon b होता है c equal to अब आप यहां पर चेक कर यह वेटा के आपके पास क्या यहां present होता है क्या present नहीं है अब देखो आर यहां पर gas constant है तो r की value क्या होती होता हूं gas constant r equal to 0.082 इसकी यूनिट को मैं नहीं लिक रहा हूं यह r की value होती है अब आपको इसके अंदर पहले तो क्या चाहिए i चाहिए उसके बाद c आपके पास है r आपके पास है और t आपके पास है तो first of all आपको क्या निकालना है c i निकालना है तो देखो बटा यहां पर यह जो solution है यह solution ही यहां ionizer हो रहा है ionizer का मतलब अगर इस solution को आप ionize करते हो k4 fe cn 6 को तो इसका ionization कैसे होता है k4 fe cn 6 का ionization करके देखो तो यह क्या बनाता है four ion तो मिलेंगे किसके potassium के और एक ion आपको मिलेगा किसका फैरो syneid का यही तो हो गए इसका ionization ठीक है ना तो यहां पर चार four तो आपको मिलेंगे potassium के और एक किसका मिल गया फैरो syneid का total number of ions कितने हो गए five number of ions number of moles of particles कितने हो गए पास five हो गए ना अब इसके बाद आपको निकालना है क्या इसमें से इसमें formula कौन सा लगाएं जब ionization हो रहा है तो dissociation हो रहा है dissociation हो रहा है ना तो degree of dissociation वाला formula इसमें यूज करेंगे तो degree of dissociation क्या होता है देखो चेक करो given want of factor want of ने क्या दिया i equal to degree of dissociation का formula ध्यान होता हो 1 plus alpha n minus 1 upon 1 ये degree of dissociation में दिया था ठीक है ना तो ये तो ionization हो रहा है और ये उसके क्या है calculated moles है चीक है ना अब यहां पर आप लोग देखिए किस की value चाहिए आपको इसके अंदर alpha की value चाहिए और n की value चाहिए तभी तो i की value निकलेगी तो देखो alpha equal to क्या होगा यानि कि alpha क्या है degree of dissociation degree of dissociation तो कितना part यहां पर dissociate हो रहा है 40% अगर आपके पास solution 100% है तो उसका कितना part यहां पर dissociate हो गया 46 तो 46 by 100 अलफा की value आ गई degree of dissociation नहीं तो यहां पर कितना part dissociate हो रहा है 46 किस में से 100 में से अब n की value चीए n equal to क्या होगा बताओ n equal to क्या होता है number of moles यहां की number of moles किसके जब ionization इसका हो चुका है तो कितने होगे बताओ यह चार तो इसके निकले ions और one इसका निकला तो total number of moles कितने होगे ions के 5 तो n की value क्या आ गई यहां पर 5 अब इसमें इसकी value रख दो i equal to 1 plus 46 by 100 into 5 minus 1 divided by 1 इसको लिखनी रहूं मैं solve करो 1 plus 46 divided by 100 multiply 4 multiply 4 हो जाएगा न अब multiply 4 आ गया तो अब निकले बिटा इसको यह कितनी बार गिट गया 25 ठीके न इसको मैं इधार ले जा रहा हूं 1 plus 46 divided by 25 अगर 25 LCM लें तो 25 plus 46 equal to कितना आया बताओ 11 7 25 और इसकी value कितनी आईगी बताओ निकालो फटापट से 2.84 के लगवग आएगी तो आपको I की values hence I equal to 2.84 यह value आगे देखरें यह ने नीचे चेट कर लो I की value कितनी आगे 2.84 अब आपको क्या निकालना है अब हमको निकालना है क्या Osmotic Pressure क्या निकालना है Osmotic Pressure तो देखो चूंकि Pi equal to I into CRT ठीक है न तो I की value कितनी आगे 2.84 C की कितनी दे रखें बताओ 0.1 R की कितनी है 0.082 और T की कितनी है 300 Kelvin Solve कर ले हो इसकी 2.0 आ जाएंगे नीचे इसकी 1.0 इसकी 3 तो देखो 2 से तो 2 गई है ठीक है न अब आपके पास values क्या वज़ी है 284 into 3 का इसमे multiply कर रहा हूं मैं direct 6 to 4 divided by कितनी 0 बची है 2,3,4 10 power 4 बचा है ना इनका multiply कर लो दोनों का multiply कर लो और 10 power 4 का इसमे क्या कर दें? डिबाइड कर दें और डिबाइड जब कर देंगे तो हमारे पास यहां पर जो आएगा answer आएगा वो आप निकाल के देखेंगे चेक करेंगे और answer जो आएगा यहां पर मैं लिख रहा हूं वैसा 6.9 ATM तो osmotic pressure किसना आ गया? 6.9 ATM यह आपका answer हो गया आप इसको multiply करके निकाल ले ना ठीक है ना? तो यह चेक कर लो गटा किस तरह से हमने इसको solve किया है? ठीक है ना? नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है 0.3 gram 0.3 gram benzoic acid benzoic acid is dissolved in 20 gram benzene 0.3 gram benzoic acid को dissolve किया है 20 gram benzene के अंदर the depression in freezing point of the solution the depression of freezing point of freezing point of this solution is 0.317 Kelvin calculate the degree of association of benzoic acid calculate the degree degree of association association of benzoic acid ठीक है ना? और यहां पर आपको given है KF for KF for benzene equal to 5.1 Kelvin kilogram per mole यह आपको यहां पर दिया हुआ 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 question के अंदर अब आपको यह calculate करना है वेटा कि degree of dissociation आप किस तरह से calculate करते हो ठीक है ना? तो हमको यहां पर depression of reaching point दे रखा है क्या दे रखा है? depression of reaching point स्यान से चेक कर लो बिटा देखो 0.3 gram benzoic acid is dissolved 20 gram benzene तो चेक करो यहां पर कौन सा तो solute है और कौन सा solvent है इस चीज़ को चेक करना है तो देखो यह तो solvent हो गया benzoic acid solute हो गया ठीक है ना? और यह depression in freezing point आगे आपके पास और आपको निकालना है degree of association want of factor के accordant ठीक है ना? तो यहां पर पहले में लिख लूँ be are given तो देखो molecular mass दे रखे हैं यह सब mass of benzoic acid mass of benzoic acid यह कौन है? solute bracket में लिख रहूँ मैं कितना है? solute को किस से denote करते हो आप? wb से यह है 0.3 gram ठीक है ना? और mass of benzoic ठीक है ना? mass of benzoic यह क्या है benzoic solvent हते हैं ना है इसको denote करेंगे किस से? wb से यह कितना है? 20 gram depression and freezing point काईते denote करें भी या? del tf equal to कितना दे रखा है? 0.317 kelvin ठीक है ना? यही तो हमारे पास है अब आपको निकलना क्या है? degree of dissociation क्या निकलना है भी या? degree of sorry association निकलना है आपको degree of association तो देखो sorry degree of association हाँ degree of association आपको निकलना है आपे चलो चेक करते हैं degree of association के लिए हमारे पास जो formula है था want of के according according to want of degree of association बता फॉर्मूला alpha equal to क्या है था? alpha equal to n into n into i minus 1 divided by 1 minus n तो आपको degree of association अगर निया पर calculate करना है तो हमको क्या चाहिए? i चाहिए और n चाहिए पहले हमको want of factor निकलना होगा और फिर उसके बाद क्या निकलना होगा? number of moles of solute molecular mass निकालना पड़ेगा कितने mole solute के क्या हुए है इसके अंदर? associate हुए है ठीक है न? तो पहले हम चेक करें वीटा हम want of factor को निकालते हैं ठीक है न? i की value को calculate करते हैं सबसे पहले i की value को calculate करने के लिए आप लोग क्या करोगे? i की value को calculate करने के लिए क्या करोगे? i calculate करते हैं देखो वांट होफ फैक्टर आई इक्वल टू थेोरिटिकल मोलेकुलर मास सॉलिट के लिए कर रहे हैं अपन अबजर्ब्ड मोलेकुलर मास ठीक है ना तो सॉलिट को ने बेंजियो कैसेड है बेंजियो कैसेड के लिए थेर्टिकल मोलेकुलर मास तो फिक्स है लेकिन उसका अपजर्ब मोलेकुलर मास निकलना है तो अपजर्ब मोलेकुलर मास के लिए हमारे पास क्या formula है observe molecular mass के लिए formula कहाते लाएंगे हम हम लाएंगे depression in freezing point में थे कहाते लाएंगे depression in freezing point ठीक है ना we know that depression of freezing point का formula क्या था del tf equal to kf into m यही तो था अब m क्या था molality of solution और m की जगे पर क्या लिख सकते थे हम kf into mb upon wa into wb sorry यहां wb आएगा और यहां पर mb mb into अगर ग्राम में दे रखा है तो बन्ता और जेंट का multiply करते थे यही तो आया था अब इस में से आपको observe molecular mass यहां पर calculate करना है क्या करना है observe molecular mass calculate करना है किसका cable किसका mb का sorry cable उसका नकलना है हमको solute का तो यहां पर इसको हम calculate करते हैं हमको calculate करना है जो molecular mass solute का solution के अंदर आएगा वो observe ही होगा तो इस में से mb की value नकलो mb equal to क्या नकला था आपने देखो kf upon del tf into wb upon wa into 1000 यह formula हम calculate पहले प्रूब कर चुके हैं अब values कर रखी है kf की value किते हैं 5.1 into wb की किते नहीं है 0.3 gram into 1000 divided by del tf कितना दे रखा है depresional freezing point 0.317 और wa यानि की mass of solvent कितना है 20 gram तो यहां से आप mb की value calculate करिए इसको solve करिए और यहां पर mb की value calculate करके लाइए और यहां पर mb की value calculate करके लिए बलाते हैं तो हमारे पास आती है 241 mb की value क्या आती है 241 अब इसके बाद अब हमारे पास क्या आ गया observe moles आ गये mb observes यहां पर आपको ध्यान रहेगा मैं लिख दूँ mb observe ठीक है ना mb observe equal to 241 अब mb observe 241 बना गये तो mb की इसका solute का जो theoretical mass molecular mass होता है यानि की बेंजियोग acid का molecular mass कितना होता है 122 होता है तो i equal to क्या हो गया theoretical molecular mass of बेंजियोग acid 22 upon 241 यह i की value आ गई अब यहां मेते i की value निकाल लिए और i की value को निकाल कर लाइए और उस i की value को हमको यहां पर note करना है इस formula में कितना है बता हो उसका उसकी value निकालो उसकी value आती है i की 0.506 ठीक है न अब हमको क्या चाहिए n चाहिए अब यहां पर जो बेंजियन के अंदर बेंजोएक acid आपने क्या किया है sol solubil किया है न अब बताइए बेंजियन के अंदर जब बेंजोएक acid को solubil करते हैं तो क्या होता है तो देखो ध्यान से चेक करना हो when benzoic acid dissolved in benzene then it then it form dimer तो यह क्या बनाता है dimer बनाता है बिटा डाइमर अगर बनाता है तो benzoic acid का dimer बन गया तो यहां पर benzoic acid के कितने number of moles हो गए दो एक एक ना है गए benzoic acid के number of moles कितने हुए दो हुए न दो एक ना हुए अब आप अपने फॉर्मूले में लेगे इसको इस फॉर्मूले में यूज़ करना है सारी चीज़ आगे आपके पस i आ चुका है आपके पस n आ चुका है अब यह वाला फॉर्मूला य alpha equal to alpha equal to n into i minus 1 और 1 minus n अब इसमें value इसको put करिया आप n कितना है 2 i कितना आया 0.506 minus 1 1 minus 2 यह value आगे आपके पस ठीक है ना अब यह value अगर आपके पस आगई तो इसको आप solve कीजिए और इसको जब हम solve करते हैं तो आपके पस degree of dissociation कितनी आती है degree of dissociation आता है हमारे पास 0.988 ठीक है ना और degree of dissociation को अगर हम इसको percentage में लिखे और alpha equal to कितना हो जाएगा यह 100 से divided हो जाएगा तो कितना परसेंट आ जाएगा 98 परसेंट यह answer आगे 98 परसेंट यानि कि आपने जो पेंजोएक एसड़ी लिया है बेंजीन के अंदर डिजॉल्ब जब करते हो तो उसका कितना पार्ट डिस एसोसियेट हो जाता है 90 ए पार्ट एसोसियेट हो जाता है तो यह डिग्री ओफ एसोसियेशन आपने यह पर निकाला है ठीक है तो चेक करो इसको यह जो अलफा की वेल्यू है इस अलफा की वेल्यू को मैं यह लिख दूँ अलफा एक्वल टो 98 परसेंट ठीक है ना 98 परसेंट आपको यह आंसर आ जाएगा यह आपका आंसर है 98 परसेंट अलफा की वेल्यू अगला question है देखो calculate molidity of 10% W by W equals S2SO4 इस question को हम कर चुके हैं मिटा साइद आपके chapter में पहले हम इस question को कर चुके हैं तो इससे अगला next question देखते हैं और हमारे पास next question है The theoretical molecular mass and observed molecular mass of an ionic compound AB यह आपकी exercise का second question है The theoretical molecular mass The theoretical molecular mass अच्चा मैं question को नहीं लिखता हूँ मैं सीदे सीदे इसको solve कर दूँ तो क्या दिक्कत है क्योंकि इसको लिखने में काफी time लगता है ठीके ना मैं सीदे सीदे इसको solve कर रहा हूँ और आप लोग अपनी बुक से चेक कर लेना आप लोग अपनी बुक से चेक कर लेना Question number 2 है किसका आपकी exercise का देखो यहाँ पर एक ionic compound है और ionic compound क्या है ionic compound है और ionic compound को यहां माना है AB ठीक है ना और इसका theoretical और observe molecular mass दे रखे हैं तो theoretical molecular mass कितना दे रखा है यह दे रखा है वाई साब 58.2 और observe molecular mass दे रखा है यहां पर observed molecular mass दे रखा है यहां पर 30 चीक है ना calculate the want of factor and degree of dissociation आपको want of factor और degree of dissociation निकालना है चीक है ना तो देखो we know that want half factor i equal to क्या होता है theoretical molecular mass divided by observed molecular mass यह भी लखाता ना आपने तो बस सीधे सीधे value रख दो 58.2 divided by 30 निकाल दो कितना आया बताओ 1.94 तो i की value क्या आगे आपके पास 1.94 एक आंसर यह आ गया want of factor तो यह निकाल दिया इसका ठीक है ना आप निकालना है आपको degree of dissociation दूसरा इसमें क्या निकालना है degree of dissociation या ionization लिख सकते हैं degree of ionization क्योंकि यह ionic compound है तो ionization ही होगा degree of ionization degree of ionization alpha equal to ionization में क्या लगाएंगे alpha equal to आपको क्या लगाना है बताओ formula अरे dissociation हो रहा है ना तो dissociation हो रहा है तो क्या लगाते हैं i-1 divided by n-1 यह तो लगाएंगे क्या लगाएंगे i-1 divided n-1 तो लगाओ formula i-1 n-1 i की value आपके पास रही है और n की value और निकाल नहीं है हमने तो n की value क्या है number of moles हो जाएंगे तो देखो आपके पास compound क्या है a-b अब इस a-b compound का अगर ionization होता है तो आपको यहाँ पर कितने number of ions obtain होने चाहिए कितने बताओ अगर यहाँ जगह पर ही a-b की जगह अगर a-b 2 हों तो तो number of moles कितने हो जाते 3 अगर a-b 3 होता तो 4 समझ मागी और अगर यह a-b 3 होता तो कितने हो जाते 5 आगे बाद समझ में तो n की value कितने हो जगह 2 तो i alpha equal to i की value दरसिल लेलो 1.94-1 upon 2-1 कितना आया 0.91 upon 1 तो degree of ionization कितने है 0.91 कितने percent होनी चाहिए बता हो यह 94 है sorry 94 कितने percent होना चाहिए बता हो यह होगा 94% degree of ionization कितना है 94% ठीक है न करो note फटा फट से अब देखो next question है तुमारे इसमें exercise में question number 4 है question को नहीं लिक रहा हूं है और देखो 0.21 equal solution of protein protein का solution है 0.21 contain 1.26 gram protein solution के अंदर 1.26 gram protein प्रोटीन प्रिजेंट है osmotic pressure solution का दे रखा है और यहां पर आपको molecular mass of protein को calculate करना है तो यहां पर मैं values लिख लेता हूं जो यहां पर दी चुकी दी जाद दी गई है तो देखो we are given सीथे direct में value लिक रहा हूं question नहीं लिक रहा हूं प्रिजेंट करते हैं पाई से यह दे रखा 2.57 into 10 power minus 3 2.57 into 10 minus 3 बार यह बार भी इसका unit होता है atmosphere प्रेस रखा और पास बो sorry यह atmosphere भी होता है ठीक ना तो यह दोनों लगवग equal होते हैं और second value दे रखे हैं हमको यहां पर second value है mass of solute कितना है mass of solute है 120 gram यहनि कि protein protein जो है वो solution के अंदर प्रजेंट थी 1.26 gram तो इसको बोलेंगे mass of solute mass of solute यह देनोट करें कही थे w भी थे 1.26 gram और यहां पर दूसरी चीज़ दे रखें विटा यहां पर जो solution है उसका dilution भी दे रखा है आपको और जो solution उसका equus solution है ना इसलिए उसका dilution है यह और dilution को देनोट करते हो आप लिख दो हूँ चलो में यहां dilution ठीक है ना तो ध्यान रखें हो और यह dilution दे रखा है 300 Kelvin टेमपरिचर कितना दे रखा है 300 Kelvin 300 Kelvin टेमपरिचर है और आपको यहां पर क्या निकलना है हमको calculate करना है molecular mass of protein molecular mass of protein molecular mass of protein तो protein क्या है solute तो है तो solute का molecular mass आपको observe करना है ठीक है ना तो आपके पास formula क्या है we know that pi equal to क्या है CRT अरे formula आपको यहां पर concentration नहीं दी हुई है क्या दिया हुआ है dilution दी हुआ है तो चोकि c equal to क्या होता है nyv तो आप क्या लेको क्या लेको क्या लेको क्या लेको pi equal to nyv into rt r की value और लेको दो यहां पर में r equal to 0.082 ठीक है ना यह gas constant है यह तो डटलो इस values को अब देखो यह क्या है n number of moles of solute अब solute के अगर आपको number of moles नकलना है तो आपको क्या करना पड़ेगा solute का जो mass है उसमें उसके molecular mass का क्या करना पड़ेगा divide करना पड़ेगा तब आपको number of moles नकलेंगे number of moles नकलने के लिए mass of given substance divided by molecular mass of given substance तो given substance आपके पास को नहीं आपके प्रोटीन ठीक है ना तो देखो पड़ा क्या लखेंगे आप इसको n की जगए पर यह लिया हो c की जगए पर यह लिया हो c की जगए पर यह आगो अब क्या formula बन जाएगा n की जगए पर लाओ wb upon mb into v into rt यह formula आगो अब याते तुम्हारों यह numerical solve होगो तो पाई equal to wb कहा है wb देखो यह रहा sorry आपको इसमें से निकालना क्या है या है और निकारदों में चलो और mb को calculate करना है न तो आपके पास formula final यह आ जाएगा wb into rt divided by pi into v इस formula हम रखना है तो अब हमको value निकालना है mb की mb equal to देखो wb wb 1.26 into r r की value 0.082 into t 300 ठीक है न निचे का है pi pi की value का है यह रही 2.56 10 पावर माइनस 3 into value कितने है dilution कितना दरखा है 0.21 solve करो यह solve करो आप ठीक है और इसको साथ देखो solve क्यास करेंगे यह point और यह point दोना अट जाएंगे ठीक है न यह नीचे से जो 3 minus 3 है न यह उपर जाएंगे तो प्लस के 3 हो जाएंगे यानिकि 3 0 उपर हो जाएंगे और इसकी 3 0 निचे आएंगे तो यह कर जाएगा और इसका point कर जाएगा चेक करके देख लेना 126 into 82 into 300 divided by 257 into 0.21 यह value आ रही है अब इसको आप solve कर लो इसको इन सब का multiply करिए इसका इसके अंदर divide करिए और आपके लिए आ जाएगा molecular mass of protein और यहाँ पर जो molecular mass of protein आपको obtain होने वाला है वो है 54.7 54.7 10 power 3 यह molecular mass आपको obtain होने वाला है और अगर इसको gram पर mole में आप लिखोगे तो कैसे करेंगे 1000 का भाग ले देंगे 1000 का भाग देंगे ने हमें divide कर देंगे भाग कर देंगे तो क्या हो जाएगा 50.7 gram पर mole यह answer आ जाएगा आप लोग इसकी calculation को खुद करके देखो चेक करो calculation को यह आता एक नहीं आता है देखो एक question हो रहे है इसका question है calculate the temperature question number 8 है आपके exercise का calculate the temperature at which the solution of 54 gram glucose present in 2250 gram water will be freeze तो आपको यहाँ पर temperature calculate करना है ठीके ना क्या calculate करना है temperature calculate करना है तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि आपको यहाँ पर क्या क्या given है सबसे पहले वेटा अगर आप इसको निकाले तो ना we are given हमको क्या दिया हुआ question के अंदर तो हमारे दिमाग में आ जाता है कि हमको अब इसके अंदर कौन सा वाला formula यूज़ करना है ठीक है ना तो देखो यहाँ पर दे रखा है mass of solute mass of solute को किसे denote करोगे wbc यह 54 ग्राम मैंने बोला था ना भी 54 ग्राम और यहाँ पर दे रखा है यह glucose है 54 ग्राम और प्रजेंट 500 ग्राम बाटर में तो mass of solvent भी दे रखा है mass of molecular mass of solute भी दे रखा है यह तो solvent sorry solvent 54 ग्राम 54 ग्राम तो solute ही होगो ठीक है ना mass of molecular mass यहाँ पर मेरे को लिखना पड़ेगा क्या molecular mass किसके रही है molecular mass of solute हाँ तो भी टर्ट चेक करेंगे हम देखो ध्यानते आप calculate the temperature at which solution of 54 ग्राम ग्लुकोज प्रिजेंटें 22 50 ग्राम वाटर विल भी फ्रीजड तो हमको दे रखा है mass of solute 54 ग्राम ग्लुकोज का मास दे रखा है solvent कितना लिया है आपने डाइशोग्राम लिया है वाटर लेया ना solvent यह mass of solvent हो गया अब molecular mass of solute यानि कि mb यानि कि glucose का मास कितना होता है यह क्या है mass of glucose निकाल लेओ c6 h12 o6 ते निकाल सके न या 12 चिक्की बैतर और 16 चिक्की कितने हो गए च्छान में च्छान में और 12 और बैतर सब को calculate करो 180 आता है यह ठीक है ना तो अब देखो we know that freezing freeze करें ना तो freezing point del tf equal to क्या होता है kf into m molality of solution del tf equal to kf into क्या हो जाएगा बताओ wb upon mb into wa अगर gram में amount दे रखी है तो 1000 से multiply आपको निकालना क्या है आपको निकालना क्या है यहाँ पर बताओ हमको यहाँ पर क्या निकालना है वेटा temperature निकालना है temperature ही तो निकालना है किस temperature पर फ्रीज होता है freezing point ही तो निकालना है तो equal to kf kf जो है उसके लिए kf की value यहाँ पर दे रखी है kf की value दे रखी है आपको glucose के लिए 1.86 question में दे रखी है kf की value तो आप 1.86 into wb कितना है 54 into 1000 divided by mb कितना है 180 into wb कितना है 250 calculate करो इसकी 2.0 नीचे आजाएंगी point अट जाएगा ठीक है ना 2.0 गई 1.0 गई क्या बचा आपके पास 186 into 54 divided by 180 into 24 यह बचा है ठीक है ना यही तो बचा है calculate कर लो इसको इसको जब हम calculate करते हैं तो यह आता है हमारे पास 2.32 degree centigrade यह इतना आता है 2.232 degree centigrade डेल टीएफ और आपको पता है कि हम इसको degree centigrade को convert करना है किस में Kelvin में तो इसको किसके साथ add कर देंगे बताओ 273 के साथ add कर दो इसको अरे कर देंगे कि ना कर देंगे 273 के साथ add और 273 के साथ add कर देंगे तो यह कितना आएगा कितना आना चीए अगर real temperature देखे रहा हम 273.515 होता है और direct यह हमें add करो किते कहेगो ही बताओ degree centigrade का असे आपको Kelvin में लाना है degree centigrade से आपको freezing point है तो यह तो add नहीं करेंगे वाई साथ freezing point है तो यह add नहीं होगा यह तो subtract होगा क्योंकि freezing point निकरना है आपको तो यहाँ पर क्या करने पड़ेंगे आपको 273 में से इसको subtract कर दो अगर Kelvin में निकालना है तो तो लगवग यह इसको 3 मान ले तो डेल टी एफ की value approximately 270 नहीं आ जाई का 270 Kelvin चलो इतनी मान लेते हैं ठीक है ना तो यह इसका freezing point आ गया glucose का glucose का freezing point कितना आ गया 270 तो देखो बटा आपके जो exercise के अंदर जितने भी question दे रखे हैं वो सबी के सबी हमने यहाँ पर solve कर दिया है तो के अंदर कोई भी question आपका ऐसा नहीं बचा है कि जो रह गया हो और बाकी की जो question इसके अंदर numericals के अलावा मैंने आपको जो नहीं बोले हैं वो सब के सब question आपके लिए मैं पहले solve करा चुका हूँ ठीक है ना देखो different reverse osmosis यह भी मैंने solve करा दिया था यहाँ पर एक question और है इसको हम चेक करते हैं इसको डालते हैं कार के radiator में ठीक है ना कार के radiator में क्या होगा पहले already पानी होगा पानी होग नहीं होगा अब पानी के साथ आप plus किसको mix कर रहे हो ethylene glycol को तो यह क्या बन गया बटा solution solution बन गो ना और देखो solution का जो freezing point होता है वो pure solvent से कम होता है freezing point of solution is less than solvent क्योंकि ethylene glycol solute है और water क्या है solvent है तो solute से क्या होता है यह इसका solution का freezing point घट जाता है अब freezing point अगर इसका घट जाएगा तो यह तो किसकी बात हो गई freezing point अगर घट जाएगा तो यह तो जमेगा नहीं radiator में जो पानी है वो नहीं जमेगा तो बात किस्मी की जारी है summer के season में तो summer के season में तो all ready वैसी ना जमे पानी अगर हम ठंडे देशों की बात करें European जो countries है उसमें temperature minus में चला जाता है तो उस जगे पर problem आती है कि जो car के radiator बगे रहा है उसमें जो water fill होता है वो ice में convert हो जाता है अब car के radiator का पानी अगर ice में convert हो गया तो वो car को नहीं चलने देता है engine खराब हो सकता है इसलिए वहाँ पर winter season में car के जो radiator से उनके अंदर इथालीन गलाइकोल मिलाने की advice दी जाती है तो वेटा यहाँ पर summer season की अगर बात करेंगे तो summer season के लिए तो आप no नहीं मिलाएंगे नहीं advice देंगे ठीक है ना तो यहाँ पर यह बात जो पूची जाय दी है ना कि advice दोगए कि नहीं दोगए नहीं दी जाएगी summer season में टैथलेंग लाएक वलकुमलाने के लिए किलियर है ना बाकी और कोई question ऐसा बचा नहीं बटा तो आपका यह chapter बिलकुल finish हो चुका है और अब हम next video में आपके सामने नए chapter के साथ आएंगे किलियर है ओके